हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं amit kashyap और इस video में हम आपको बनाकर दिखाने वाले हैं एलईडी light का sunflower. तो यहाँ पर तो पहले आपको ये गोला बनाने ला है बड़ा वाला, और ये जो गोला है पूरा 20 सेंटीमीटर का है और इसकी जो हमने त्रिज्या ली है वो कम जो लिया है बीच का गोला वो है 10 सेंटीमीटर। जब आप पूरा गोला प्रकार से बनाएंगे तो आपको 20 सेंटीमीटर का बन जाएगा। और यहाँ पर मैंने एक काम और किया है, वो ये है कि यहाँ पर जो मैंने एलईडी में गैप दिया है वो 1 सेंटीमीटर का दिया है, जो कि एक अच्छी बात है। लेकिन आपके ऊपर है कि आप 1 सेंटीमीटर का दें या 2 सेंटीमीटर का दें, जितनी दूरी पर आपको एलईडी लगानी है आप उस हिसाब से दे सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर इसे ड्रिल से छेद कर देना है। ड्रिल से छेद करने के बाद ही आपका जो है आगे का काम स्टार्ट होता है। उसके बाद आपका वायरिंग करने का रहता है और जो है, अ, प्लस माइनस की वायरिंग कैसे करनी है वो सारी चीज़ें यहाँ पर रहती हैं। और फिर आपको इसे किससे चलाना वो सारी चीज़ें रहती हैं। और मेरे बहुत सारे दोस्त हैं वो कहते हैं भाई कि आपने, अ, जो sunflower light जो बनाई है उसमें जो आईआर सेंसर आप यूज़ कर रहे हैं उसको भी बनाइए, तो उसके लिए भी मैंने video जो है बना दिया है और वो मैं इस video के बाद अपलोड करने वाला हूँ। जब आप ड्रिल से इसमें छेद कर लेंगे तो वो कुछ इस तरीके से बोर्ड आ जाएगा। अब आपको क्या करना है कि जो आपकी एलईडी है उसका प्लस जो है ऊपर रखना है और माइनस जो है वो नीचे की तरफ रखना है और उसके बाद इसे इस तरीके से लगा देना है जैसे मैंने बोर्ड में लगाया हुआ है। अब क्या करना है आपको कि इसमें हम पहले प्लस को कॉमन करते थे, इसमें आपको यहाँ पर माइनस को कॉमन करना है। तो माइनस को कॉमन करने के लिए क्या करेंगे, हम माइनस को ऊपर की तरफ कर देंगे, प्लस को उधर की तरफ नीचे कर देंगे। तो ऐसे ही आपको सभी एलईडीज़ को लगा लेना है। इसी तरीके से आपको जो है आपकी जितनी भी यहाँ पर एलईडी हम यूज़ करने वाले हैं वो सभी एलईडीज़ हम यहाँ पर इस तरीके से लगा लेंगे। और जो है फिर उसके बाद यहाँ पर हम, अ, इसको करने के बाद यहाँ पर हम माइनस के जो कॉमन है वो करेंगे और फिर जो है हम यहाँ पर चलाएंगे इसे। इसका फ़ायदा यह है फ्रेंड्स कि इसे आप दोनों से चला सकते हैं, लेकिन दिक्कत यह है कि दोनों से मतलब एक तो आप इसे आईआर सेंसर से चला सकते हैं और जो सर्किट मैं आपको बना कर दूंगा आप उससे भी बना सक चला सकते हैं इसे। और इसे बनाना भी बहुत ईजी है। आईआर सेंसर जनरली आप में से किसी, किसी किसी को नहीं मिल पाता होगा, लेकिन इस सर्किट को बनाने का फ़ायदा यह है कि ये आपको मिल जाएगा। लेकिन उसमें भी आपको थोड़ी कंडीशन है कि आईआर सेंसर जितने आपको फीचर यहाँ पर नहीं मिलने वाले हैं। अब यहाँ पर देखिए कि आपको माइनस को कॉमन करना है, तो माइनस को मैं हमेशा आपको बोलूँगा कि आप ट्रांसफार्मर के वायर से ही करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि यहाँ पर वायर बहुत ज़्यादा फिर आपका घिस जाएगा, तो उससे बचने के लिए आपको ये वाला मैटर सही रहेगा। अब आपको जो कनेक्शन करने हैं वो वैसे ही करने हैं, red green blue, red green blue, जैसे मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। और या फिर 1 2 3 कर सकते हैं, तो 1 हमेशा 1 में जुड़ता रहेगा, 2 हमेशा 2 में और 3 हमेशा 3 में। ऐसे यहाँ पर रेड रेड में ही जुड़ेगा, ग्रीन ग्रीन में और ब्लू ब्लू में ही। और कोई टेंशन मत लीजिए, मैंने सर्किट डायग्राम इसका बना दिया है, वो भी मैं आपको अपलोड कर दूंगा वेबसाइट पर भी और डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो आप वहां से जाकर देख सकते हैं।
अब यहाँ पर मेन चीज़ आती है फ्रेंड्स कि इसमें जो हम सर्किट बना रहे हैं, उससे आप कैसे चलाएँगे इसे? तो सेम है, यहाँ पर आपने सिर्फ़ जो है माइनस को कॉमन किया है। तो हम क्या करेंगे, पहले माइनस वाले पॉइंट को इसमें माइनस दे देंगे। और I S sensor से भी आप इसे चला सकते हैं, लेकिन उसमें क्या आपको फिर से वायरिंग चेंज करनी पड़ेगी, उसमें क्या करना पड़ेगा, प्लस को कॉमन करना पड़ेगा और फिर माइनस में red green blue, red green blue लेके चलना पड़ेगा। I S sensor आपको नहीं मिल पाता होगा जनरली, क्योंकि ये एलईडी स्ट्रिप light के साथ आता है और ये वही सेंसर है जो मैं इसे यूज़ कर रहा हूँ। इसमें काफ़ी सारे फंक्शंस हैं, लेकिन जो हम सर्किट बना रहे हैं उसमें उतने सारे फंक्शंस नहीं होंगे। उसमें सिर्फ एक ही फंक्शन होगा, इसे गोल गोल घुमाने का और light को एक जगह से चलाने का, बस, और ज़्यादा कोई फंक्शन नहीं होने वाला है। अब देखिए, इसमें आप 12 वोल्ट की सप्लाई देंगे। वैसे इसका 5 वोल्ट सप्लाई का भी है, लेकिन यहाँ पर आपको टेंशन मत लीजिए। आपने जो यहाँ पर जो कंपोनेंट्स यूज़ किए हैं, जो रेजिस्टेंस यूज़ किए हैं, उसकी वजह से जो आपकी एलईडी है वो फूकने वाली नहीं है। और यहाँ पर कोई लिमिटेशन नहीं है कि आप इसमें कितनी एलईडीज़ को चला सकते हैं। आप यहाँ पर 100 एलईडीज़ को चला सकते हैं, 500 एलईडीज़ को चला सकते हैं, यहाँ पर कोई लिमिटेशन नहीं है। और अगर आपको लगता है कि आपको बहुत ज़्यादा एलईडी चलानी है तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, कैपेसिटर की और रेजिस्टेंस की वैल्यू जो है वो थोड़ी सी इंक्रीज़ करनी होगी। उसके बाद यहाँ पर जो है आपका सर्किट बन जाएगा और ये सर्किट आपका बहुत बड़ी एलईडीज़ जो हैं उनको जला देगा। जैसे हज़ार दो हज़ार एलईडी आपको जलाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर कैपेसिटर की और रेजिस्टेंस की वैल्यू को थोड़ा सा बढ़ाएंगे। उसके बाद जो आप हज़ार दो हज़ार एलईडीज़ को भी आराम से चला लेंगे। वैसे मैं यहाँ पर बोलूँ तो ये आपको इससे आप सौ एलईडीज़ को चला सकते हैं, जो कि एक अच्छी बात है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि जो आपका रेड वायर है ना, उसको आपको ट्रांजिस्टर के कलेक्टर पॉइंट पर लगाना है, जो कि पहला वाला पॉइंट है। अब यहाँ पर हम पहले इस वाले पॉइंट को लगा देंगे। अब क्या करना है, आपका जो रेड के बाद जो पॉइंट आएगा आपका ग्रीन, दूसरा वाला पॉइंट, रेड ग्रीन ब्लू चल रहा है ना यहाँ पर हमारा, तो हम उसमें लगा देते हैं एक वायर को ग्रीन में, और इस वाले वायर को ले जाएंगे कलेक्टर के दूसरे वाले पॉइंट से लगा देंगे, और कलेक्टर जो ट्रांजिस्टर है उसके कलेक्टर पॉइंट से जाकर लगा देंगे। अब यहाँ पर ऐसे ही यहाँ पर हमने तीन यूज़ किए हैं, अगर यहाँ पर हम चार यूज़ करते तो सेम टू सेम यहाँ पर सर्किट लेके हम चलते, अगर पाँच यूज़ करते तो वैसे ही लेकर चलते। अगर आपको इसकी सीरीज़ को दस तक ले जाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा भाई लोग, कि आपको दस तक जो है ट्रांजिस्टर यहाँ पर लगाने पड़ेंगे और फिर पॉइंटों को इस तरीके से जोड़ते जाना पड़ेगा। अब जो हमारा ब्लू पॉइंट है उसको ट्रांजिस्टर के कलेक्टर पॉइंट से इस तरीके से लगा देना है। आपने माइनस पहले ही दे दिया है, यहाँ पर हमने प्लस को भी दे दिया। अब क्या होगा, जैसे ही हम इसको पावर दे देंगे तो पावर देने के बाद भाई ये जो है जलने लग जाएगा, लेकिन ये वाइट जलेगा, यानी कि एकदम चालू रहेगा। लेकिन यहाँ पर आपको कलेक्टर और बेस से एक छोटा सा पिन से अटैच करना पड़ेगा। उसके बाद क्या होगा, आपको जो सर्किट है वो पूरी तरीके से वर्क करने लग जाएगा सेम टू सेम, और ये गोल गोल जो घूमने लग जाएगा। और यही हमें चाहिए था कि हम भाई इसको गोल गोल घुमा सकें, और जो कि एक अच्छी बात है यहाँ पर।
तो भाई लोग, आप इससे दो तरीके की लाइट्स को जला सकते हैं। जैसे कि अभी आपने शुरुआत में देखा था, इसे बंद कर कर आप चलाएंगे तो वो इस तरीके से वाइट वाइट जलने लग जाएगा, इसमें यहाँ पर कोई भी मूवमेंट नहीं होगी। फिर आपको क्या करना है कि पिन से कलेक्टर और बेस से थोड़ा सा अटैच करना है। उसके बाद जो है आपका सर्किट जो पूरा गोल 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 घूमने लग जाएगा। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, यहाँ पर एक आप पुश बटन का उपयोग करेंगे, उसकी मदद से आप इस तरीके से डिज़ाइन वाली जो है दोनों यहाँ पर आप ले सकते हैं, जो कि एक अच्छी बात है आपके लिए कि आप इस तरीके की डिज़ाइन को भी ऐसे ले सकते हैं विदाउट I R sensor के। और ये आपको चालीस रुपये के आसपास में बन जाता है। और I R sensor जो है आपको लेना पड़ेगा, तो पहले तो वो ईज़िली मार्केट में मिल जाए तो अच्छी बात है, कहीं पर तो वो आराम से मिल जाता है और कहीं पर नहीं मिल पाता है। और जहाँ पर नहीं मिल पाता है वहाँ पर उसके प्राइस ज़्यादा ही होंगे, और जहाँ पर मिल जाता है तो वहाँ पर बहुत कम ही रहेगा। तो यहाँ पर मेरे यहाँ मिल जाता है तो मुझे वो जो है सत्तर रुपये में मिला था। तो अगर कोई दिक्कत नहीं है, आप ये वाले कंपोनेंट्स अपने पास रखिए, तो आप I R sensor की जो कमी है उसको इस तरीके से पूरी कर सकते हैं। और ये I R sensor आपका five M M L E D को भी जला देता है, और आप उसमें बारह वोल्ट की सप्लाई देने के बाद भी आपकी एल ई डी, कोई भी एल ई डी ख़राब नहीं होती है। पहले तो आप ये वाली बात समझ लें। और क्यों नहीं होती है, क्योंकि आपने इसमें 560 के का आपने यहाँ पर रेजिस्टेंस को यूज़ में लिया है, फिर टेन के का रेजिस्टेंस आपने इसमें यूज़ में लिया है, तो इस वजह से जो है आपकी जो एलईडी है वो ख़राब नहीं होती है। और यहाँ पर आप एक एलईडी यूज़ नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर आपने देख लिया हमने तीन एलईडी यूज़ की थी, तो हमारी एलईडी कोई भी एलईडी ख़राब नहीं हो रही है। तो ये एक अच्छी बात है। ये video अगर आपको पसंद आया तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं इसी तरीके की और video के साथ। Have nice day, bye friends.